साथियो आज हम आपको जंगली सुवर से जुड़े महतपूर्ण एवं चौका देने वाली जानकारिया लेके आए हैं आपसे एकर रिक्वेस्ट है कि वीडियो के अंतक्व जरूर बने रहिएगा क्योंकि यह वीडियो को काफी रिसर्च करने के बाद बनाई गई है साथियो जंगली सुवर जंगल में रहने वाला एक बहुत ही खतरनाक जीव है जिसे इनसान से बेहत डर लगता है लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दे सिकारी मानो इस जीव पर हमला करता है तो यह अपने बचाओं में इनसान पर हमला कर देता है और जंगली सुवर के हमले में सिकारी बियक्ति गंभी रूप से घायल हो जाता है और उसकी अंत में मौत तक हो जाती है। आपको बता दे कि जंगली सुगर के दवरा किये गए हमलों में हर साल हजारों लोगों की मौत हो जाती है। साथीओ जंगली सुगर की खासियत यह है कि यह जानवर अकेले रहने वाले बुढ़े नरों को छोड़कर जंगली सुगर जुण में ही निवाश करते हैं यह तियज निसाचर और सरभच्छी और अच्छे तैराक भी होते हैं इस जानवर के दात पैनी और बाहर की ओर निकले होते हैं जिसे देखने के बाद बेहद ही खतरनाक दिखता है मित्रो इस जानवर के सरीर पे कड़े बाल होते हैं और रंग धूसर या काला भूरा होता है इसके अलावा इसके कंदे तक इसकी उचाई 90 सेंटीमीटर तक होती है और यह मध्य इरोप भूमध्य सागर और एसिया सहीत कई देशों में यह पाय जाता है जंगली सुहर साकाहारी और मांसाहारी दोनों परकार का जानवर होता है यह मुखे रूप से बीज फल पत्ते जामुन अंडे चुहे चिपकिली को खाना बेहद ही पसंद करता है मित्रो जंगली सुहर निसाचार यानी रात के दोरान सक्रिये रहने वाला जानवर है और वो दीन में 12 घंटे नीन में ही बिताता है क्योंकि इसे सारी रात जागनी होती मित्रो आपको बता दे कि जंगली सुवर के बहुत सारे दुस्मन है जो जंगली सुवर के मुख्य सिकारी वाग तेंदुआ भेडिया और इंसान है दोस्तों जंगली सुवर का गर्फ काल लगभग 118-115 दिनों तक रहता है यह जानवार एक समय में 4-6 बच्चे को जनम देती है माही अपने बच्चे को देख भाल करती है यह जंगली सुवर अपने जीवन के पहले कुछ महिनों के लिए अपनी माप निर्भर होते है और यह कैद में जानवार लगभग 25 साल तक जिवीत रह सकते हैं मित्रू इस जानवार में एक ही कमी है कि यह जानवार किसान को खेत को भाले नुक्सान पहुचाते हैं और यह जानवार आम तोर पे रात के समय खेत पे हमला करके सारी फसल को बरबाद कर देते हैं जंगली सुवर एक मध्यमकार का जानवार होते हैं इनका वजन करीबन 90-136 ग्राम तक होता है इस जानवार के नीचे के होट पे सिंग एक जंगली सुवर की सबसे परमुक जिसे स्ताओं में से यह है साथियों हमें उमीद है कि आपको यह आर्टिकल जरूर पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो वीडियो के जरूर शेयर करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको यह आर्टिकल कैसा लगा